स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल STUDY SEEKERS में। आज हम डिस्कस करेंगे 5 SEPTEMBER 2022 के current affairs, जो सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए अति महत्वपूर्ण होंगे, और इसके साथ ही लास्ट में हम प्रीवियस डे के रिवीजन्स भी करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1, किस राज्य सरकार ने एनसीआर की तर्ज पर राज्य राजधानी क्षेत्र बनाने की घोषणा किया है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी ने कहा है कि लखनऊ और उसके आसपास के जिलों का विकास करने के लिए वे अब दिल्ली एनसीआर की तर्ज पे लखनऊ एससीआर का गठन करेंगे। लखनऊ एससीआर में शामिल जिले होंगे लखनऊ, उन्नाव, कानपुर नगर और कानपुर देहात, बाराबंकी, सीतापुर और रायबरेली। हम बात करें एनसीआर की तो 1985 में एनसीआर का गठन किया जाता है। इसमें दिल्ली, हरियाणा, राजस्थान और उत्तर प्रदेश के कुछ जिलों को मिला के इस दिल्ली एनसीआर का गठन किया जाता है। हम आगे बढ़ें और बात करें उत्तर प्रदेश की, तो उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ है। यहाँ की राज्यपाल आनंदीबेन पटेल हैं। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं योगी आदित्यनाथ। उत्तर प्रदेश का फोक डांस है कथक, ये इंडिया का क्लासिकल डांस भी है। चरकुला डांस, नौटंकी डांस, कजरी डांस और रासलीला डांस। उत्तर प्रदेश का नेशनल पार्क है दुधवा नेशनल पार्क। उत्तर प्रदेश के जीआई टैग हैं गोरखपुर टेराकोटा मिट्टी, मगही पान और मलिहाबादी दशहरी। उत्तर प्रदेश में विधानसभा सीटों की संख्या है 403, विधान परिषद सीटों की संख्या है 100, लोकसभा सीटों की संख्या है 80, राज्यसभा सीटों की संख्या है 31। उत्तर प्रदेश का स्टेट एनिमल है सौंप डियर, स्टेट बर्ड है सारस क्रेन, स्टेट ट्री है अशोक, स्टेट फ्लावर है पलास, स्टेट डांस है कथक, स्टेट स्पोर्ट है फील्ड हॉकी। आइए देखते हैं उत्तर प्रदेश से हाल ही के current affairs. भारत का पहला पैरा बैडमिंटन एकेडमी लखनऊ में खोला गया है। उत्तर प्रदेश को नेशनल वाटर अवार्ड्स में पहला स्थान मिला है। पीएम मोदी ने महोबा से उज्ज्वला 2.0 योजना शुरू किया है। गणतंत्र दिवस परेड में उत्तर प्रदेश की झांकी को बेस्ट झांकी का अवार्ड मिला है। कंगना रनावत को उत्तर प्रदेश के एक जिला एक उत्पाद का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है। उत्तर प्रदेश में निर्भया पहल शुरू किया गया है। उत्तर प्रदेश कागज रहित बजट पेश करने वाला भारत का पहला राज्य है। उत्तर प्रदेश को ई पंचायत पुरस्कार 2021 मिला है। उत्तर प्रदेश में बाल श्रमिक विद्या योजना शुरू किया गया है। रमापति शास्त्री को हाल ही में प्रोटेम स्पीकर बनाया गया था। उत्तर प्रदेश ने सब्जियों का उत्पादन सबसे ज़्यादा किया है। उत्तर प्रदेश के श्रावस्ती से स्कूल चलो अभियान शुरू किया गया है। स्मार्ट सिटीज़ मिशन के तहत उत्तर प्रदेश सर्वश्रेष्ठ राज्य बना है। लखीमपुर खीरी में उत्तर प्रदेश का पहला हाथी रिजर्व बनाया गया है। भारत के पहले अमृत सरोवर का निर्माण उत्तर प्रदेश के रामपुर में किया गया है। आगरा में भारत का पहला वैक्यूम आधारित सीवर बनाया गया है। बलरामपुर में पहला जनजातीय संग्रहालय खोला गया है। बिजली संबंधित शिकायतों के लिए उत्तर प्रदेश सरकार ने संभव पोर्टल शुरू किया है।
हर मंडल में अटल आवासीय विद्यालय बनवाने की घोषणा उत्तर प्रदेश सरकार ने की है। हाल ही में उत्तर प्रदेश में आपदा मित्र और आपदा सखी परियोजना शुरू किया गया है। लखनऊ में आम महोत्सव का आयोजन किया गया है। भारत के पहले एजुकेशन टाउनशिप की स्थापना उत्तर प्रदेश सरकार ने की है। लखनऊ में भारत के पहले नाइट सफारी का विकास किया जाएगा। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। किस राज्य सरकार ने global startup challenge Venturize launch किया है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी कर्नाटका। कर्नाटका सरकार ने कर्नाटका में स्टार्टअप्स को बढ़ावा देने के लिए global startup challenge Venturize launch किया है। हम आगे बढ़ें और बात करें कर्नाटका की, तो कर्नाटका की राजधानी बेंगलुरु है। यहाँ के गवर्नर थावरचंद्र गहलोत हैं। कर्नाटका के मुख्यमंत्री हैं बसवराज बोम्मई। कर्नाटका के फोक डांसेज हैं यक्षगान डांस, ये इंडिया का क्लासिकल डांस भी है, गरुड़ी गोम्बे डांस, डोलू कुनीथा डांस और बेरगेश डांस। कर्नाटका के फेस्टिवल हैं Nada Habba festival, Kambala festival, Ugadi festival, Karaga festival और मूंगफली महोत्सव। कर्नाटका का नेशनल पार्क है Anshi national park, Nagarhole national park, Bandipur national park, Bannerghatta national park और कुद्रेमुख नेशनल पार्क। कर्नाटका में विधानसभा सीटों की संख्या है 225, विधान परिषद सीटों की संख्या है 75, लोकसभा सीटों की संख्या है 28, राज्यसभा सीटों की संख्या है 12। कर्नाटका का स्टेट एनिमल है एलिफेंट, स्टेट बर्ड है इंडियन रोलर, स्टेट फ्लावर है लोटस, स्टेट ट्री है सैंडलवुड। आइए देखते हैं कर्नाटका से हाल ही के current affairs. कर्नाटका में भारत का पहला एबीजीसी सेंटर खोला गया है। भारत का पहला फूल प्रसंस्करण केंद्र कर्नाटका में खोला गया है। कर्नाटका में पहली वुल्फ सेंचुरी खोली गई है। कर्नाटका ने ट्रांसजेंडर के लिए नौकरी में आरक्षण देने की घोषणा किया है। हाल ही में केंद्र सरकार ने कर्नाटका में प्लास्टिक पार्क बनाने की मंजूरी दिया है। कर्नाटका में ई बाइक योजना लागू किया गया है। कर्नाटका में वीमेंस एट वर्क कार्यक्रम शुरू किया गया है। पहला digital water bank aquarium Karnataka में खोला गया है। विजयनगर कर्नाटका का इकतीसवां जिला बना है। दुग्ध उत्पादों को बढ़ावा देने के लिए कर्नाटका सरकार ने नंदिनी शीरा समृद्धि सहकारी बैंक की स्थापना की है। कर्नाटका सरकार ने आयु ऐप लॉन्च किया है। महिलाओं को नौकरियों में 33% आरक्षण देने की घोषणा कर्नाटका सरकार ने की है। कर्नाटका में फ्रूट सॉफ्टवेयर लॉन्च किया गया है। कर्नाटका में काशी यात्रा योजना शुरू किया गया है। कर्नाटका ने 2025 तक मलेरिया मुक्त होने की घोषणा किया है। कर्नाटका सरकार ने खिलाड़ियों को 2% आरक्षण देने की घोषणा किया है। बेंगलुरु में भारत का पहला three D printed post office खोला जाएगा। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। चर्चा में रही कालिया योजना का संबंध किस राज्य से है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी उड़ीसा। कालिया की फुल फॉर्म है Krishak assistance for livelihood and income augmentation. इस योजना के तहत उड़ीसा सरकार ने 920 करोड़ रुपए किसानों के खातों में डायरेक्ट भेजा है। इस योजना का लाभ ऐसे किसानों को मिलेगा जिनकी फसल आपदा के कारण खराब हो गई है। हम आगे बढ़ें और बात करें उड़ीसा की, तो उड़ीसा की राजधानी भुवनेश्वर है। यहाँ के गवर्नर गणेशी लाल हैं। उड़ीसा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक हैं। उड़ीसा के फोक डांसेज हैं Odissi dance, Gotipua dance, Ghumura dance, Chaitigoda dance और पाइका डांस। उड़ीसा के फेस्टिवल हैं कलिंग फेस्टिवल, राजा पर्व, रथ यात्रा, नुआखाई और धनु यात्रा। उड़ीसा का नेशनल पार्क है भीतरकनिका नेशनल पार्क और सिमलीपाल नेशनल पार्क। उड़ीसा में विधानसभा सीटों की संख्या है एक सौ सैंतालीस, लोकसभा सीटों की संख्या है इक्कीस, राज्यसभा सीटों की संख्या है दस। उड़ीसा का स्टेट एनिमल है सांबर डियर, स्टेट बर्ड है इंडियन रोलर, स्टेट फ्लावर है अशोक, स्टेट ट्री है फिग। आइए देखते हैं उड़ीसा से हाल ही के current affairs. भुवनेश्वर में देश का पहला फायर पार्क खोला गया है। पुरी पहला शहर है जहां 24 घंटे नल से जल मिलता है। उड़ीसा स्पॉन्सर कर रहा है हॉकी को। उड़ीसा में गोप बंधु संवादिका स्वास्थ्य योजना चलाया गया है। भारत का सबसे बड़ा हॉकी स्टेडियम उड़ीसा के राउरकेला में बन रहा है। उड़ीसा एकमात्र ऐसा राज्य है जहां मगर की तीनों प्रजातियां पाई जाती हैं। उड़ीसा के पहले जनजातीय मुख्यमंत्री हेमानंद बिस्वाल का हाल ही में निधन हो गया है। उड़ीसा में लाइट हाउस टूरिज्म शुरू किया गया है। पुरुष हॉकी विश्व कप 2023 उड़ीसा में आयोजित होगा। उड़ीसा में कपिलास वन्यजीव अभ्यारण्य स्थित है। उड़ीसा में ओलंपिक वैल्यू एजुकेशन प्रोग्राम शुरू किया गया है। उड़ीसा के पुरी में बीसवें लोक मेले का आयोजन किया गया है। काई चटनी का संबंध उड़ीसा से है। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हाल ही में जी ट्वेंटी के शिक्षा मंत्रियों की बैठक कहाँ आयोजित हुई है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी बाली, इंडोनेशिया। अब आप यहाँ पे एक चीज़ याद रखिएगा कि 2022 में जी ट्वेंटी की जितनी भी सम्मेलन और बैठक होगी वो इंडोनेशिया में होगी, क्योंकि जी ट्वेंटी का जो होस्ट देश है 2022 में वो है इंडोनेशिया, इसलिए इसकी जितनी भी सम्मेलन या बैठक होगी वो सिर्फ इंडोनेशिया में होगी। हम आगे बढ़ें और बात करें हाल ही में हुए सम्मेलन और बैठक की, तो India international sea food show 2023 Kolkata में आयोजित होगा। Gulf countries investment summit Jammu Kashmir में आयोजित हुई है। इंटरनेशनल जियोलॉजिकल कांग्रेस नई दिल्ली में आयोजित हुई है। जी सेवन कृषि मंत्रियों की बैठक जर्मनी में आयोजित हुई है। वन ओशियन समिट फ्रांस में आयोजित हुई है। कॉप ट्वेंटी सिक्स ग्लासगो स्कॉटलैंड में आयोजित हुए है। विंग्स इंडिया 2022 हैदराबाद में आयोजित हुआ है। राष्ट्रमंडल संसदीय सम्मेलन हेलिक्स कनाडा में आयोजित हुआ है। India global forum summit Bengaluru में आयोजित हुआ है। वाटर कॉन्क्लेव असम में आयोजित हुआ है। वैश्विक आयुष निवेश और नवाचार सम्मेलन गांधीनगर में आयोजित हुआ है। कोलंबो सिक्योरिटी कॉन्क्लेव इंडिया में आयोजित हुआ है। स्मार्ट सिटीज़ स्मार्ट अर्बनाइजेशन सम्मेलन सूरत में आयोजित हुआ है। पहला अंतर्राष्ट्रीय क्रूज सम्मेलन मुंबई में आयोजित हुआ है। इक्कीसवीं विश्व कांग्रेस ऑफ अकाउंट्स इंडिया में आयोजित हुई है। सेमिकॉन इंडिया सम्मेलन बेंगलुरु में आयोजित हुआ है। तीसरा ग्लोबल ऑर्गेनिक एक्सपो नई दिल्ली में आयोजित हुआ है। टेक्सकॉन सम्मेलन नई दिल्ली में आयोजित हुआ है। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
साइबर सुरक्षा अभ्यास सिनर्जी का आयोजन किस कंप्यूटर वायरस के हमले से निपटने के लिए किया गया है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए रैंसमवेयर। साइबर सुरक्षा अभ्यास सिनर्जी सल्टिन और सिंगापुर की साइबर सिक्योरिटी एजेंसी ने मिलकर किया है। इसमें कुल तेरह देशों ने भाग लिया है। हम आगे बढ़ें और बात करें प्रमुख युद्धाभ्यास की, तो उदार शक्ति एक्सरसाइज भारत और मलेशिया के मध्य होती है। युद्ध अभ्यास एक्सरसाइज भारत और अमेरिका के मध्य होता है। संप्रीति एक्सरसाइज भारत और बांग्लादेश के मध्य होती है। दस्तलिक एक्सरसाइज भारत और उज्बेकिस्तान के मध्य होती है। वज्र प्रहार एक्सरसाइज भारत और अमेरिका के मध्य होती है। सूर्य किरण एक्सरसाइज भारत और नेपाल के मध्य होती है। काजिंद एक्सरसाइज भारत और कजाकिस्तान के मध्य होती है। लामतिया एक्सरसाइज भारत और सेशल्स के मध्य होती है। मित्र शक्ति एक्सरसाइज भारत और श्रीलंका के मध्य होती है। गरुड़ शक्ति एक्सरसाइज भारत और इंडोनेशिया के मध्य होती है। धर्म गार्जियन एक्सरसाइज भारत और जापान के मध्य होती है। नोमेडिक एलिफेंट एक्सरसाइज भारत और मंगोलिया के मध्य होती है। विनबैक्स अभ्यास भारत और वियतनाम के मध्य होता है। एक्वेरियन एक्सरसाइज भारत और मालदीव के मध्य होता है। कोंकण एक्सरसाइज भारत और ब्रिटेन के मध्य होता है। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हाल ही में लोकसभा स्पीकर ओम बिरला ने किस देश में स्वामी विवेकानंद की प्रतिमा का अनावरण किया है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी मैक्सिको। हम आगे बढ़ें और बात करें मैक्सिको की, तो मैक्सिको की राजधानी मैक्सिको सिटी है। यहाँ की मुद्रा है पेसो। यहाँ के राष्ट्रपति हैं एंड्रेस मैनुअल लोपेज। आइए देखते हैं मैक्सिको का map. मैक्सिको एक नॉर्थ अमेरिकन कंट्री है। मैक्सिको बॉर्डर शेयर करता है यूएसए से और ग्वाटेमाला से। मैक्सिको और यूएसए के बॉर्डर पे एक नदी पाई जाती है जिसका नाम है रियो ग्रैंडे नदी। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। भारत किस देश की अर्थव्यवस्था को पछाड़कर विश्व की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन गया है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी यूनाइटेड किंगडम। हम आगे बढ़ें और बात करें यूनाइटेड किंगडम की, तो यूनाइटेड किंगडम की राजधानी लंदन है। यहाँ की मुद्रा है पाउंड स्टर्लिंग। आइए देखते हैं यूनाइटेड किंगडम का map. यूनाइटेड किंगडम और फ्रांस को अलग करता है डोवर स्ट्रेट। यूनाइटेड किंगडम की चार कॉन्स्टिट्यूएंट कंट्रीज हैं। एक है स्कॉटलैंड जिसकी कैपिटल है एडिनबर्ग, दूसरी है इंग्लैंड जिसकी कैपिटल है लंदन, तीसरी है वेल्स जिसकी कैपिटल है कार्डिफ, चौथी है नॉर्दर्न आयरलैंड जिसकी कैपिटल है बेलफास्ट। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हाल ही में चौंसठवां रमन मैग्सेसे पुरस्कार कितने लोगों को दिया गया है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी चार। रमन मैग्सेसे पुरस्कार को एशिया का नोबेल पुरस्कार भी कहा जाता है। इसे पहली बार उन्नीस सौ चौवन में दिया गया था। बात करें 2022 में जिन चार व्यक्तियों को यह अवार्ड मिला है, तो इसमें पहले हैं कंबोडिया के सुधेर अचिम, दूसरी हैं फिलीपींस के बर्नेट जे मैड्रिड, तीसरे हैं तदोसी हक्तुरा जो कि जापान के हैं, चौथे हैं इंडोनेशिया के गैरी बिंचिव। बात करें हाल ही में दिए गए महत्वपूर्ण अवार्ड्स की, तो दिवेंद्र फ्रांसिस केरे को प्रिट्जकर प्राइज दिया गया है, डेनिस पी सुलिवन को एबल प्राइज 2022 दिया गया है, पीएम मोदी को लता दीनानाथ अवार्ड दिया गया है, विनोद शर्मा को सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार दिया गया है, व्लादिमीर जेलेंस्की को John F Kennedy courage award मिला है, सिंथिया रोजनबिक को वर्ल्ड फूड प्राइज दिया गया है, बालकृष्ण दोषी को रॉयल गोल्ड मेडल 2022 मिला है।
ओरांग नेशनल पार्क को आईयूसीएन रेंजर अवार्ड मिला है। नारायण कुमार को order of rising sun award मिला है। केपी कुमारन को जेसी डैनियल अवार्ड मिला है। मारियाना तबस्सुम को Lisbon Triennale life time achievement award मिला है। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अखिल भारतीय फुटबॉल संघ के अध्यक्ष पद का चुनाव किसने जीता है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए कल्याण चौबे। कल्याण चौबे ने अखिल भारतीय फुटबॉल संघ के अध्यक्ष पद का चुनाव बाईचुंग भूटिया को हराकर जीता है। हम आगे बढ़ें और बात करें महत्वपूर्ण नियुक्तियों की, तो मनोज कुमार को अध्यक्ष बनाया गया है खादी विकास और ग्राम उद्योग आयोग का। रेणु सिंह को निदेशक बनाया गया है वन शोध संस्थान का। विनय मोहन क्वात्रा को विदेश सचिव बनाया गया है। शांति श्री धुलीपुड़ी को कुलपति बनाया गया है जेएनयू का। मनोज सोनी को अध्यक्ष बनाया गया है संघ लोक सेवा आयोग का। पमिला जसपाल को सीएफओ बनाया गया है ओएनजीसी का। तरुण कपूर को सलाहकार बनाया गया है पीएम मोदी का। अजय कुमार सूद को प्रमुख वैज्ञानिक सलाहकार बनाया गया है। विवेक रुसिया को कल्याण आयुक्त बनाया गया है। निधि छिब्बर को अध्यक्ष बनाया गया है सीबीएसई का। प्रदीप कुमार मोहंती को अतिरिक्त प्रभार दिया गया है लोकपाल के अध्यक्ष का। राजीव कुमार को मुख्य चुनाव आयुक्त बनाया गया है। नल्ला थम्बी कलाई सेल्वी पहली महिला अध्यक्ष बनाई गई हैं सीएसआईआर की। राजेश गेरा महानिदेशक बनाए गए हैं राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र के। रंजना प्रकाश देसाई अध्यक्ष बनाई गई हैं प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया की। परमेश्वरन अय्यर सीईओ बनाए गए हैं नीति आयोग के। पीयूष गोयल सीईओ बनाए गए हैं नेशनल इंटेलिजेंस ग्रिड के। समीर वी कामत अध्यक्ष बनाए गए हैं डीआरडीओ के। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर, जो कि आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है। विश्व जूनियर तैराकी चैंपियनशिप के फाइनल में पहुंचने वाली पहली भारतीय महिला हैं, तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी अपेक्षा फर्नांडिस। अपेक्षा फर्नांडिस ने विश्व जूनियर तैराकी चैंपियनशिप के 200 मीटर बटरफ्लाई इवेंट में इन्होंने फाइनल के लिए क्वालिफाई किया है। हम आगे बढ़ें और बात करें खेल से संबंधित महत्वपूर्ण current affairs, तो COMMONWEALTH GAMES 2026 ऑस्ट्रेलिया में आयोजित होगा। दूसरा खेलो यूनिवर्सिटी गेम जैन यूनिवर्सिटी ने जीता है। हर्षदा गरुड़ ने स्वर्ण पदक जीता है आईडब्ल्यूएफ जूनियर विश्व कप में। भारत ने अंडर 19 क्रिकेट विश्व कप जीता है। केरल ने संतोष ट्रॉफी जीती है। हिमाचल प्रदेश ने विजय हजारे ट्रॉफी जीता है। थॉमस कप जीता है भारत ने। निखत जरीन ने स्वर्ण पदक जीता है विश्व बॉक्सिंग चैंपियनशिप में। गुजरात टाइटंस ने आईपीएल 2022 जीता है। भवानी देवी ने कॉमनवेल्थ फेंसिंग चैंपियनशिप जीता है। उबेर कप जीता है दक्षिण कोरिया ने। आर प्रज्ञानंद ने ऋग जैविक चेस टूर्नामेंट जीता है। सुपर नोवाज ने वुमेन्स टी ट्वेंटी चैलेंज जीता है। इंडिया ने कांस्य पदक जीता है हॉकी एशिया कप में। राफेल नडाल ने फ्रेंच ओपन में पुरुष एकल का खिताब जीता है। नोवाक जोकोविच ने विंबलडन ओपन में पुरुष एकल का खिताब जीता है। COMMONWEALTH GAMES 2022 में भारत ने इकसठ पदक जीते हैं। चलते हैं अपने कल के रिवीजन्स पर। किस राज्य सरकार ने महिलाओं को लोन देने के लिए महिला निधि योजना शुरू किया है? तो इसका सही आंसर है राजस्थान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिलायंस इंडस्ट्रीज कहाँ पर विश्व के सबसे बड़े कार्बन फाइबर प्लांट की स्थापना करेगा? तो इसका सही आंसर है हजीरा, गुजरात। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य के छह रेलवे स्टेशन पर हवा से पानी बनाने की मेघदूत मशीन लगाई गई है? तो इसका सही आंसर है महाराष्ट्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नुआखाई पर्व किस संबंध किस राज्य से है? तो इसका सही आंसर है उड़ीसा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की पहली स्वदेशी एचपीवी वैक्सीन का निर्माण किसने किया है? तो इसका सही आंसर है Serum Institute of India. Next question है, हाल ही में किसने भारतीय नौसेना के नए प्रतीक का अनावरण किया है? तो इसका सही आंसर है पीएम नरेंद्र मोदी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहले होम्योपैथी अंतर्राष्ट्रीय स्वास्थ्य सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया है? तो इसका सही आंसर है दुबई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चर्चा में रहा हिनाम नोर क्या है? तो इसका सही आंसर है उष्णकटिबंधीय चक्रवात। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने 100 मीटर दौड़ में नया राष्ट्रीय रिकॉर्ड बनाया है? तो इसका सही आंसर है अमलान बोरगोहन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व नारियल दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो इसका सही आंसर है 2 सितंबर। आप लोगों से कल का सवाल था, हाल ही में किस राज्य में 119 साल बाद दूसरा रेलवे स्टेशन शुरू किया गया है? तो इसका सही आंसर है नागालैंड। आप लोगों के लिए आज का सवाल है, भारत की पहली स्वदेशी एचपीवी वैक्सीन का निर्माण किसने किया है? इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। आज के क्लास की pdf की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। और अगर आपको आज के क्लास से रिलेटेड कोई भी कंफ्यूजन या डाउट होता है तो आप हमारे Instagram अकाउंट पे मैसेज कर सकते हैं। Instagram अकाउंट की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। इसी के साथ अपनी इस क्लास को यहीं पे एंड करते हैं। I hope आपको हमारी आज की यह क्लास पसंद आई होगी। और डेली ऐसे ही इंपॉर्टेंट current affairs को देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।